जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का फिर एक बार मेरे साथ सीखने को कुछ नया। आज मैं आपके सामने लेके आया हूं सैंपल पेपर 2020-21 सीबीएसई द्वारा लॉन्च्ड PHYSICAL EDUCATION का क्लास ट्वेल्थ का। तीन घंटे का समय है इसका, मैक्सिमम मार्क्स सत्तर है। देखिए क्वेश्चन एक से लेके बारह तक एक नंबर का है, क्वेश्चन तेरह से सोलह तक दो नंबर का है, क्वेश्चन सत्रह से छब्बीस तक का तीन नंबर का है और क्वेश्चन सत्ताईस से तीस तक का पाँच नंबर का है। इनकी वर्डिंग भी दी है चालीस से साठ वर्ड, अस्सी से सौ वर्ड, डेढ़ सौ से दो सौ वर्ड। तो मैं इस क्वेश्चन पेपर को दो पार्ट्स में सॉल्व करता हूँ, आपके लिए पढ़ना भी आसान होगा, सीखना भी आसान होगा। क्वेश्चन नंबर वन है, interval training is used for developing. Interval training क्या विकसित करने के लिए उपयोग किया जाता है? तो इंटरवल ट्रेनिंग स्पीड को विकसित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। इंटरवल ट्रेनिंग अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता तो पढ़िए पीछे जा करके, वीडियो देख लीजिए स्पोर्ट्स ट्रेनिंग वाली। Resistance ability against fatigue is called, यानी कि थकान के प्रति जो प्रतिरोधक क्षमता होती है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं एंडोरेंस, यानी कि सहन शक्ति। फिर है acceleration of an object will increase as the net force increase depending on its. अब देखो एक्सेलरेशन यानी कि त्वरण, त्वरण क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि एक वस्तु का त्वरण बढ़ेगा जब उसका कुल फोर्स यानी कि उस पर लगा कुल फोर्स, कुल बल बढ़ेगा, और वो किस चीज पर निर्भर करेगा? तो आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए एक्सेलरेशन का। एक्सेलरेशन क्या होता है बताइए, आपने बहुत पढ़ा होगा ना न्यूटन के सेकंड लॉ में, force is equal to mass into acceleration. तो वहां से आपको एक्सेलरेशन का फॉर्मूला पता है, फोर्स अपॉन मास। तो यहां पर क्या होगा आंसर इसका? मास। कि एक्सेलरेशन की बात कर रहा है, फोर्स भी बता दिया, तो अब क्या बचता है? मास, यानी कि मास पर निर्भर करेगा। फिर अगला है physiological factor determining speed. Speed को निर्धारित करने वाला फिजियोलॉजिकल फैक्टर क्या होगा? पहला एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ या बॉडी वेट या मसल कंपोजिशन या ए और सी दोनों। तो देखिए बॉडी वेट अगर आपका ज्यादा है तो आपकी स्पीड ज्यादा नहीं होगी, लेकिन आपकी अगर विस्फोटक शक्ति अच्छी है तो आपकी स्पीड ज्यादा होगी, और आपका मसल कंपोजिशन यानी कि मांसपेशियों का जो संरचना है वो अगर बढ़िया होगा तो आपकी स्पीड ज्यादा होगी। यानी कि इसका आंसर क्या होगा? Both A and C, option number D. फिर अगला, dash bone comes out of socket in hip dislocation. अगर कूल्हे की हड्डी डिसलोकेट हो जाए, अपनी जगह से खिसक जाए, तो कौन सी हड्डी बाहर आएगी? फीमर। फीमर हड्डी अपने सॉकेट से निकल के बाहर आ जाएगी।
The word meso in mesomorph, मतलब मीसोमॉर्फ में मीसो का क्या मतलब है? मीसो का मतलब है मस्कुलर, एकदम लंबा चौड़ा तगड़ा चौड़ी छाती, मस्कुलर, समझे। फिर है a pattern of disobedience can be observed in children suffering from, मतलब जो आज्ञा न मानने की प्रवृत्ति है वो किस प्रकार के चिल्ड्रन में देखी जा सकती है, मतलब कौन सा डिसऑर्डर हो, तो वो होता है ODD, oppositional defiant disorder. देखिए question number six, what is bye? Bye क्या है? तो बाय एडवांटेज होता है जो टीम को मिलता है, advantage given to a team to not to play in initial round, मतलब पहले राउंड में उन्हें ना खेलना पड़े और वो बिना खेले ही दूसरे राउंड में पहुंच जाए, यही बाय है। आठवां है ability to achieve maximum speed from stationary position is called, मतलब रुकी हुई अवस्था से अधिकतम गति प्राप्त करने की योग्यता को क्या कहते हैं? एक्सेलरेशन एबिलिटी, त्वरण योग्यता। मैक्सिमम स्पीड, तुरंत एकदम मैक्सिमम स्पीड अचीव कर लो, दैट इज एक्सेलरेशन एबिलिटी। अगला है what is the value for male in V O two max formula. ये जो V O two max formula होता है ना, ये रॉकपोर्ट वन माइल टेस्ट जब हम निकालते हैं तब वहां प्रयोग होता है। उसमें मेल के लिए एक रखा जाता है और फीमेल के लिए शून्य, यानी कि जीरो, ठीक है। याद हो तो फटाफट लग जाता है वन मार्क्स का question. One of the possible cause for obesity could be, मोटापे का क्या कारण हो सकता है इनमें से? क्या हेरिडिटी हो सकता है, अनुवांशिकता, क्या बहुत अधिक खाना हो सकता है, क्या फास्ट मेटाबॉलिज्म यानी कि तेज चयापचय हो सकता है? तो देखो मैं आपको बताऊं, जिस भी व्यक्ति का फास्ट मेटाबॉलिज्म होता है वो हमेशा पतला रहता है, जिसका फास्ट मेटाबॉलिज्म होता है वो बैठे-बैठे भी ऊर्जा को तोड़ता रहता है, मतलब शरीर उसका खर्च नष्ट करता रहता है, ऊर्जा खर्च करता रहता है और वो ज्यादा मोटा नहीं होता। हाँ, बहुत अधिक खाने से मोटापा बढ़ता है, लेकिन आपको पता होना चाहिए अनुवांशिकता भी मोटापे का कारण होती है। रिसर्च कहती है कि 40 से लेकर के 60% तक का मोटापा अनुवांशिकता से होता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे जीन्स की खोज कर ली है वैज्ञानिकों ने जो ये बताती है कि मोटापे वाले माँ-बाप जिनकी पिछली पीढ़ी मोटी है, उससे पिछली पीढ़ी मोटी है, तो उनके बालकों में मोटापा आसानी से आ जाएगा। इसका आंसर होगा D, both A and B, ठीक है, अनुवांशिकता भी और अधिक खाना भी। क्वेश्चन नंबर 11 क्या रहा है कि नीचे दो स्टेटमेंट दिए हैं, ए एसर्शन है मतलब मान, माना है और आर रीजन है।
तो देखिए असर्शन क्या कहता है, planning is the foremost function in sports. खेल में प्लानिंग सबसे पहला कार्य होता है और उसका रीजन है planning gives a view of future course of action. मतलब प्लानिंग से अभी हम फ्यूचर मतलब आगे अभी क्या करेंगे उसका पूरा एक, अ, डिटेल्ड व्यू हमें मिल जाता है। तो बिल्कुल सही कह रहा है। तो इसका आंसर क्या होगा? अ, क्या कह रहा है, both A and R are true and R is the correct explanation of A. बिल्कुल सही, ए और आर दोनों सही हैं और आर ए का बिल्कुल सही व्याख्यान है। फिर बारहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, मैच करिए लिस्ट को। देखिए विटामिन ए, विटामिन ए से क्या होता है, रतौंधी, नाइट ब्लाइंडनेस, रात में दिखना कम हो जाता है। विटामिन बी की कमी से क्या होता है, बेरी बेरी। विटामिन सी की कमी से होता है स्कर्वी, लेकिन वो स्कर्वी क्या है, कमजोर मसूड़े, मसूड़ों में खून निकलना, दांत कमजोर हो जाना। यहाँ पर पायरिया लिखा है, वास्तविकता में पायरिया भी उसी मसूड़े से जुड़ी बीमारी है, पर पायरिया होता है प्रोटोजोआ की वजह से, जिंजिवालिस। पर चलो यहाँ मसूड़े की जुड़ी बीमारी है तो पायरिया लिख दिया तो चल जाएगा एक तरीके से, पर यहाँ स्कर्वी होना चाहिए था, पायरिया नहीं होना चाहिए था। और विटामिन डी की कमी से रिकेट्स। तो चलिए मिलाना शुरू करते हैं। ए चौथा से मिलेगा, तो देखिए मिलाई जरा, फर्स्ट में चौथा ये रहा, तो यानी कि एक ही ऐसा ऑप्शन है जो सही होने की संभावना रखता है। देखिए फर्स्ट का चौथा, ऐसे ही सेकंड का क्या है, विटामिन बी बेरी बेरी, यानी कि सेकंड का तीसरा, बिल्कुल सही। फिर देखिए थर्ड का पायरिया यानी कि फर्स्ट, यानी थर्ड का फर्स्ट, बिल्कुल सही, तो आप सही जा रहे हैं। देखिए अगला क्वेश्चन, नीचे जो आसन दिए हैं इसको पहचानना है। ये कौन सा आसन है? ये है आपका भुजंगासन। ये कौन सा आसन है? ये है त्रिकोणासन। ये कौन सा आसन है? ये है पश्चिमोत्तासन। और ये कौन सा आसन है? ये है अर्ध मत्स्येंद्रासन, हाफ फिश पोज। चलिए ये मूवमेंट्स पहचानना है। पहला हाथ ये अंदर की तरफ जा रहा है, आप देख पा रहे हैं, तो ये है फ्लेक्शन। ये बाहर की तरफ तीर आ रहा है, देखो हाथ बाहर की तरफ आ रहा है, ये है एक्सटेंशन। ये हाथ ऊपर की तरफ जा रहा है यहां पर दोनों तरफ से, तो ये है एबडक्शन। और ये नीचे की तरफ आ रहा है हाथ, तो ये है एडक्शन। चलिए आगे करते हैं। Design a free hand four exercise program for round shoulders, curing round shoulders, मतलब राउंड शोल्डर्स को ठीक करने के लिए फ्री हैंड एक्सरसाइज बताने हैं आपको चार। बहुत आसान है, देखिए क्या क्या कर सकते हैं आप। शोल्डर रोटेशन खूब बचपन से करते आए हैं, कंधे पर अपना, अ, मुट्ठी बंद करके अंगूठा रख लीजिए और कंधे को घुमाइए।
या फिर कहीं लटक लीजिए, जहाँ लटकना हो, आपको लटकने की कोई जगह मिले वहाँ लटकने की कोशिश करिए, या फिर चक्रासन करिए, भुजंगासन करिए, धनुरासन करिए, ऐसा कोई भी आसन करिए जो आपके कंधे पर दबाव देता हो, मतलब आपको प्रेशर मिलता हो। पुशअप्स मारिए, भाई डिप्स मारने से भी कंधे चौड़े होते हैं, सीधे भी रहते हैं, तो ऐसा कोई भी आसन आप कर सकते हैं। फिर क्वेश्चन 16, differentiate between ODD and SPD on the basis of their symptoms. ODD और एसपीडी के बीच में अंतर बताना है उनके लक्षणों के आधार पर। ओडीडी यानी कि ऑपोजिशनल डेफिशिएंट डिसऑर्डर क्या है, इसमें क्या होता है, व्यक्ति में, बच्चे में चिड़चिड़ापन आ जाएगा। ओडीडी की बात कर रहे हैं, बच्चे में चिड़चिड़ापन आ जाएगा, वो बहस ज्यादा करेगा, बहुत अजीब व्यवहार दिखाएगा, आपकी आज्ञा का पालन नहीं करेगा, कुछ भी कहो वो मानेगा ही नहीं उसे, आक्रामकता ज्यादा हो जाएगी, बदला लेने का व्यवहार उसमें दिखाई देगा। और ये एसपीडी की अगर बात करें, सेंसरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर, ये बिल्कुल उल्टा हो जाता है, बच्चा शांत हो जाता है, स्थिर निश्चल सा बैठा रहेगा कहीं पर, कहीं अकेला रहना पसंद करेगा। आप, मतलब वो सेंस ऑर्गन जो है हमारा, जो आंख, नाक, कान, स्किन, इनसे मिलने वाली सूचनाओं को आसानी से नहीं रीड कर पाता। आप बैठा हुआ है, आप उसे बोल रहे हो, बोल रहे हो, थोड़ी देर बाद उसको पता चलेगा, कुछ मतलब 10 बार बोलोगे तब एक बार वो समझ पाएगा कि हाँ मुझे बुलाया जा रहा है या मुझे कुछ कहा जा रहा है। ठीक है, 2 नंबर का ही है, उसी हिसाब से लिखना है। या फिर इसमें चॉइस भी है, डिफरेंशिएट बिटवीन एडीएचडी मतलब attention deficit hyper activity disorder. इसमें क्या होता है, चंचलता, सीधा सीधा समझ लो चंचलता, किसी काम में मन ना लगना, भाई ये कोई एक काम शुरू किया, थोड़ी देर बाद उस काम को छोड़ के किसी दूसरे काम को पकड़ लिया, थोड़ी देर बाद उस काम को छोड़ के फिर किसी दूसरे काम को पकड़ लिया, कोई एक काम पूरा नहीं कर रहे पर दूसरे सभी कामों को करने का मन कर रहा है। पढ़ाई में मन नहीं लगना, खेल में भी किसी एक खेल में ठीक से मन नहीं लगना, शरीर में एनर्जी ज्यादा होती है। तो एडीएचडी क्या है, कुछ भी तोड़ फोड़ करना, ये सामान लिया वो तोड़ लिया, वो सामान लिया वो सो, वो तोड़ लिया, दूसरे को परेशान करना, जहां पर चार लोग बैठे होंगे उसमें घुस जाना, उसमें परेशान करना, तो ये एडीएचडी होता है, चंचलता। और एएसडी, एएसडी क्या होता है, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर। इसमें मतलब लिमिटेड और रिपीटेड बिहेवियर होता है, मतलब बहुत ही निश्चित व्यवहार दिखाई देगा किसी व्यक्ति का, हाँ में ना में, सिर हिलाना, गर्दन हिलाना, कुछ निश्चित से उसके काम होंगे जो हर बार करता हुआ दिखेगा आपको, और बार बार रिपीट करता है व्यक्ति, एक ही काम को बार बार रिपीट करता हुआ नजर आ सकता। तो रिपीटेड बिहेवियर मतलब बार बार एक ही व्यवहार आपको उसका देखने को मिलेगा। हम्म, सामाजिक मेल जोल उसको अच्छा नहीं लगता, वो समाज में ज्यादा घुलना मिलना कम पसंद करता है, तो ये एएसडी में होता है। Question number 17, below given is the BMI data of school health checkup. ये बीएमआई डेटा दिया हुआ है एक स्कूल के हेल्थ चेकअप का, देखिए ये आप देख रहे हैं ईंट की तरह बना हुआ है, इसका बीएमआई है 18.5 से 24.9। तो मैं आपको बता दूं 18.5 से 24.9 जो होते हैं वो नॉर्मल वेट वाले होते हैं। ये जो सीधी सीधी लाइन दिखाई दे रही है आपको, ये वाली, ये वाली, ये होता है 18.5 से कम, यहाँ दिख रखा है 18.5 से कम वाले हैं ये। तो 18.5 से जो कम वाले होते हैं वो अंडर वेट होते हैं। फिर देखिए डार्क ये डॉट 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 ये जो दिखाई दे रहा है आपको, ये है 25 से उनतीस पॉइंट नौ वाले, तो ये ओवर वेट हैं, मतलब जिनका वजन नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा हो गया है। और ये देखो सीधी सीधी लाइन वाले जो हैं, ये आप देख पा रहे होगे, ये वाले, ये सीधी सीधी लाइन वाले, ये 30 से लेके 34.9 तक हैं। ये ये क्या होते हैं, ये 30 से लेके 34.9 वाले ओबेसिटी में चले आते हैं, मोटापा। और 34.9 से ऊपर यानी 35 से ऊपर हो तो डेंजरस सिचुएशन में ओबेसिटी क्लास 2, उसके ऊपर ओबेसिटी क्लास 3, इस तरीके से। तो चलिए क्वेश्चन करते हैं, in which category does the major student population falls into. तो किस कैटेगरी में सबसे ज्यादा विद्यार्थियों की संख्या है? तो देखिए ये रहा आपके सामने नॉर्मल वेट वाले में, नॉर्मल वेट वाले में सबसे ज्यादा विद्यार्थियों की संख्या है, ठीक है ना, 18.5 से 24.9, तो इसका ऑप्शन होगा बी। फिर अगला है the school has to develop an activity based programme to decrease the number of. तो स्कूल को इनमें से किसकी संख्या घटाने के लिए एक्टिविटी बेस्ड प्रोग्राम बनाने की जरूरत है? अब आप देखो किसकी संख्या घटाने के लिए, जाहिर सी बात है ओबेसिटी की संख्या घटाने के लिए स्कूल को ऐसे प्रोग्राम की जरूरत होगी। तो आप यहां पर देखो कौन सा ऑप्शन होगा, डी, ऑप्शन नंबर डी। फिर अगला क्वेश्चन है which category is related to underweight. Underweight से कौन संबंधित है? आपने ऊपर देखा कि अंडरवेट कौन से थे, 18.5 से कम वाले, ये इस तरीके से हॉरिजॉन्टल सीधी सीधी लाइन वाले, ये वाले। तो ये वाले देखिए इसमें कौन से ऑप्शन में है, ये ये बी, तो बी वाले आते हैं अंडरवेट में। अगला अगला क्वेश्चन क्या है, Raman is a student of class twelfth. Raman class twelfth का स्टूडेंट है और ओबेसिटी से परेशान है, मोटापे से परेशान है, और अभी उसने मेडिकल चेकअप करवाया है स्कूल में और उसको एडवाइस दिया गया है कि वो योगासन करे। तो अब सिलेबस के हिसाब से कौन से योगासन उसको चाहिए इलाज के लिए, तो इसके आधार पर आप आंसर दीजिए। तो क्या है पहला क्वेश्चन, योगा इंस्ट्रक्टर ने उसको कहा आसन करने के लिए, कौन सा आसन? तो देखिए भुजंगासन नहीं, पवन मुक्तासन नहीं, वज्रासन, चक्रासन नहीं, वज्रासन। वज्रासन मोटापे को घटाने में मदद करता है। क्यों? देखिए खाना खाने के बाद करते हैं इस आसन को, ये पाचन क्रिया को अच्छा कर देता है और मेटाबॉलिज्म अच्छा कर देता है शरीर का। तो जो आप खाएंगे जल्दी पचेगा और टूटेगा।
फिर अगला, the BMI index for an obese person is, अभी अभी आपको बताया एक मोटापे वाले व्यक्ति का बीएमआई इंडेक्स कितना होता है, 30 से ऊपर। फिर अगला है ड्यू टू ओबेसिटी, यानी कि मोटापे के कारण रमन को नॉक नी भी हो गया, यानी कि उसके घुटने टकराते हैं, तो उसको किस चीज़ की सलाह दी जाएगी? तो जब घुटने टकराते हैं तो पैर के बाहरी हिस्से पर चलने की सलाह दी जाती है, और जब घुटने बाहर की तरफ निकल जाते हैं यानी कि बो लेग हो जाता है तो पैर के अंदरूनी हिस्से पर चलने की सलाह दी जाती है। चपटे पैर होते हैं तो हील्स और टो पर चलने की सलाह दी जाती है। ठीक है, तो ये आपके 18 क्वेश्चन हो गए। अब 19 से लेकर के 30 तक इसके सेकंड पार्ट में बनाएंगे। ठीक है, मेरे साथ जुड़े रहिए, सीखते रहिए। तब तक के लिए जय हिंद।